वो सब बंद करवा दिये फिर पंदा दिन के बाद बुलाया आए और उस पंदा दिन के बाद यानि की एक मीने में उनका जखम ग्रेनोलेशन टीशू पूरी तना भर चुका था कम्प्लीटली तीनों जखम कम्प्लीटली भर चुका था और तीनों में साइडों में स्किन ग्रोवनी शुरू होगी थी उस दिन वो जो डॉक्टर उनको लेके आया थे he was very much surprised क्योंकि उनको भी गैनोडोमा के बारे में नहीं पता था भी recent ही जुड़े हैं और डॉक्सर इतना हेल्दी ग्रेनोलेशन टीशू एलोपेथी के तीस साल में नहीं नहीं देखा जो इतना हेल्दी ग्रेनोलेशन टीशू था वो फिर उनको पंदा दिन के बाद बुलाया और अभी पिछले हफ़ते दिखा के गए हैं तीनों जखमों में नेरली 20% स्किन भी कवर हो चुकी है और उनकी टाम में आज सेंसेशन भी वापस आने लगी एनादा बलड का फ्लो भी शुरू हो चुका ऐसा तीस साल में नहीं देखा था और उस दिन आदमी रोपड़ा के सर लगता है अब मेरी टांक बच जाएगी उसकी भी जिन्दगी बदल गई इसकी वज़ा से लोगों की जिन्दगी बदलती है इसकी वज़ा से बदलती है पांच शे दिन पहले एक आदमी आये मेरे पस लुध्याना के पासे गाउं से कोई पौने दो मिने पहले फोन पर बात हुई दी मिरे से उनको डापटीस थी डोस कुछी एक डीकस ने सा जुड़ा हो था आदमी था क्या डोस देनी है जी मैंने डोस बता दी पांच शे दिन पहले वो आदमी बज़र्ग आदमी है एराउंट बाससर ट्रेसर साल के वो आए जेव से फोटो निका ली सर मेरी फोटो देखी मैंने सोच जब मैंने का अभी मैं तो पेशेंट दिखता हूँ मैं फोटो नहीं देखता है नहीं सार ये फोटो देखी देखी फोटो मैंने क्या है इस में आप कहते हैं मेरी तरु देखिए मैंने चेरा देखा चेरा देखा फिरसे मेरी ने जर फोटो पे गी एकदम से क्या कारण था उस फोटो में वो तीन मिने पराणी फोटो थी उस फोटो में उनकी एक बाई आँख बंद थी और अब वो बाई आँख खुली वे थी तो मैंने भूच आब ये क्या है क्यांकि मैं तो स्पेशन की हिस्ट्री जानता नहीं था सिर्फ फोन पर बाई तो थी कि जी फलाँ को शूगर है कैसे शूरू करें तो वो बताने लगे बोलते हैं जी आप एक तीन बहुत मशूर डॉक्टर हैं आँखों के पंजाब में दुनिया में मशूर हैं उन्होंने तीनों का नाम लेके का कि आपकी इस दुआई ने वो तीनों डॉक्टरों को फेल कर दिया क्या ऐसे आट साल पहले एक्सिडेंट हुआ था और एक्सिडेंट में ये आँख की नर्व डेमेज हो गई रोशनी भी आँखी बहुत कम होगी सिर्फ बीस एक परशनट है गी और ये पलक ये गिर गी उड़ती नहीं थी तो सब आँखों के डॉक्टरों ने बोला कि ये नाड़ी आपकी डेड हो गया ये ने ठीक हो सकती सारी उमर और पौने दो मेने में उनकी पलक खुल गई उसकी भी जिन्दगी बदल गई गैनोड़मा से जिन्दगी बदलती है इस आँखों रिसेंट रिजल्ट रिजल्ट तो अब बहुत है पर उसके बावजुद भी अब मैं आपको फ्रेंकली बताऊँ कही लोग अब भी विश्वास नहीं करते बट हम लोग जो डियेक्स से जुड़े हैं हमको पता इसमें कितनी ताकत है सो हम लोगों के साथ इन्फॉमेशन शेयर करते जाते हैं किसी को अच्छा लगे ठीक ना अच्छा लगे ठीक अब ये नासका क्या चीज़ है ये सब कुछ कैसे होता है लेट्स डिसकास तैट जो कैसे कि मैं हंडर परसंट सौस्त हूं हर एक को कुछ ना कुछ प्राउलम है तो इसलिए इसकी हर एक को जरूरत है आज हर एक सौस्त क्यों नहीं है ये जो खाने पीने में जो प्राउलम साथ नेचर ने प्रकृति ने ये जो हीमन बाडी बनाई है इनसान का शरीर ये दुनिया का सबसे बड़िया डॉक्टर है हीमन बाडी इस दा बेस्ट डॉक्टर इन दे वर्ल्ड दुनिया का सबसे बड़िया डॉक्टर है ये इनसान का शरीर क्योंकि नेचर ने इस शरीर के अंदर एक बहुत अद्बुत ताकत रखी हुई है नेचरल डिफेंस सिस्टम इम्यून सिस्टम बिमारियों से लड़ने की अंदर की ताकत रोक प्रतिरोदक शक्ति अगर इनसान का इम्यून सिस्टम बिलकुर ठीक है पूरी तरह फंक्शनल है तो और किसी डॉक्टर की जूरत नहीं पड़ती कोई बिमारी नहीं आती अंदर इतनी ताकत प्राकृति ने दी हुई है इनसान का शरीर इम्यून सिस्टम सब बिमारियों से निपड़ सकता है पर आज इम्यून सिस्टम बिगड़ गया बहुत बिगड़ गया क्यों बिगड़ गया खाने पीने की क्वालिटी बदल गई टॉक्सिंस विशाले पदार्थ खेतों में फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स यूरिया से बनावा दूद दूद के लिए जारोनों को ठीके और ये जो सब कैमिकल्स हैं ये उस खुराक के रस्ते उस दूद के रस्ते हमारे अंदर जा रहे हैं ठीक बाद है ना ये हमारे अंदर जा रहे हैं मुझे याद है पांच-छे मिने पहले पंजाब में एक जगा पे ऐसी मीटिंग चल रही थी और उस मीटिंग में एक पंजाब किसान यूनिन के एक परधान है प्रेजिडंट वो बैठे हुए थे अब ये मीटिंग शुरू उने में दो चार मिनट थे तो वो मेरे साथ बैठे दे मैं उनके साथ थोड़ी डिसकुशन करनी शुरू कर दी मैंने का जी आप बज़र्ग है आप सियास्त में भी हैं पॉलिटिक्स में भी हैं बहुत आप आपकी जानकारी बहुत होगी आप क्या बेरे को बता सकते हैं कि आज बहुत बैमारियां बहुत बढ़ रही है वो क्यों बढ़ रही है और वो पंजाब किसान यूनिन के प्रेजिट्ट वो बोलते हैं जी ये जो खेतों में हम जहर डाल रहे हैं फर्टिलाइजर्स खा दें तो मैंने कहा आप किस बत का पता है कहते हैं जी पता है तो मैंने कहा आप तो प्रेजिट्ट हो पंजाब किसान यूनिन के तो इसके बारे में आप कुछ स्टेप्स क्यों नहीं लेते ओ जी मैंने बात की थी मैंने फलान चीफ मिनिस्टर से बात की थी फलान चीफ मिनिस्टर से बात की थी वो सुनते ही नहीं, ये फर्टिलेजर बिनाने की नहीं नहीं फैक्टियां लगाते जाते हैं तो मैंने उनको बोला, कि वो फैक्टियां इसनी लगाते हैं, क्योंकि किसान उनको मांग रहा है जब किसान किएगा हमने खेतों में यह जाहर यूज नहीं करना तो वो फेक्टियं कहां से लगेंगी अपने अपन दो जाएंगी लिकास डिमांड आ रही है उसे पैदावार ज़्यदा होती है पैसा ज़्यदा आता है पर अल्टिमेटली वो जो जो जमीन है उसकी जवशक्ती भी खतम हो जाती है और से तो खराव होती होती है उसके बाद जूद यूज हो रहे है सॉफ ड्रिंक्स के बारे में आप सब लोग नो सुना होगा साल देट साल पहले बहुत रिपोर्ट साही थी सॉफ ड्रिंक्स में कितने इंसेक्टिसेड और कितने पेस्टिसेड पाएगे मेरे पास एक रिपोर्ट है पेस्टिसाइड इन सॉफ ड्रिंक्स हार्ड फेक्ट्स ये एक मेडिकल जर्नल की रिपोर्ट है मेडिकल जर्नल पंजाब का एक मेडिकल जेनल है करेंट मेडिकल जेनल नॉट जोन अगस्ट दोजार तीन ये इन डॉक्टर्स के एक रिसर्च रिपोर्ट है सॉफ डिंग से देखा गया है कि सॉफ डिंग इनसान के शरीर को एक तरीके से नहीं करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे इसरी इतनी स्टॉंग है। सॉफ डिंग्स में कोई nutritional value नहीं होती, कोई vitamin नहीं होते, कोई minerals नहीं होते। और फिर उसमें जो हम लोग पीते हैं सॉफ डिंग्स को। शेल्फ से उठाके तो पीते हैं नहीं, सबसे थंडा। जब बजार से खिर्दे भी जाते हैं, कि वो जो फ्रीजर में सबसे थंडा पड़ा है, वो देना। थंडा मतलब कोका कोला। वो देना है। और इतने कम टापमान पे, some temperature something like zero, zero degree Celsius के करीब, जब हम सॉफ डिंग्स पीते हैं, तो उससे हमारे पेट के अंदर जो enzyme है, वो काम करना चोड़ जाते हैं, digestive enzymes काम करना चोड़ जाते हैं, खाना हजब नहीं होता, खाना सड़ने लगता है, fermentation होने लगती है, जब fermentation होने लगती है, तो उससे कई बदबूदार gases बनती हैं और कई तरह के toxins बनते हैं, विशाले बदार्थ, और वो toxins हमारे अंतरियों में अब्सार्ब हो जाते हैं, पूरे खून के रस्ते हैं,